Hello everyone, welcome to NETJRF Solutionist. मैं Abhishek Kumar Jha. तो अपनी 10 मिनट की क्लास में आज का वीडियो जो मैं आप लोगों के लेकर के आया हूँ, इसमें हम लोग कवर करने वाले हैं हायर एजुकेशन सिस्टम का एक बहुत ही छोटा सा और इम्पोर्टेंट टॉपिक। चूंकि ये सब कुछ नए इनिशिएटिव हैं हायर एजुकेशन में, इसलिए आपके एग्जाम्स में यहाँ से क्वेश्चंस भी पूछे जा रहे हैं। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है Cluster Innovation Centre, यानी कि जिसे हम शॉर्ट में सीआईसी के नाम से जानते हैं। सीआईसी जो कि प्रीवियसली एग्जाम्स में काफी पूछे गए हैं। चलिए आज इनके बारे में जानेंगे, देखेंगे क्या है सीआईसी और क्यों इतना इंपॉर्टेंट है हमारे स्टडी के लिए, टीचिंग एंड रिसर्च एप्टीट्यूड के लिए। चलिए शुरू करते हैं आज का क्लास। उसके पहले अगर आपने मुझे अभी तक Unacademy पे फॉलो नहीं किया है तो मुझे Unacademy पे फॉलो कर लीजिए। ये ऐप है, आप इसे इंस्टॉल कर सकते हैं, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा। आप मुझे यहाँ पर फॉलो कर सकते हैं Unacademy पे मेरा नाम सर्च करके Abhishek Kumar Jha. यहाँ पर मेरी बहुत सारी फ्री क्लासेस होती हैं, आप इन्हें भी अटेंड कर सकते हैं। Cluster Innovation Centre यानी कि सीआईसी। देखो, Cluster Innovation Centre जो है, एक तो हम इसे समझेंगे कि हायर एजुकेशन में ये एक बहुत ही नया नया कॉन्सेप्ट लाया गया है। जैसे प्रीवियस वीडियो में हम लोगों ने देखा था कि मेटा यूनिवर्सिटी क्या होते हैं, तो ये उसी की तरह ही एक और कॉन्सेप्ट है, राइट। तो सबसे पहले इसको हम देखते हैं क्लस्टर इनोवेशन सिस्टम, हिंदी में संकुल नव प्रवर्तन केंद्र के तौर पर इसको जाना जाता है, संकुल नव प्रवर्तन केंद्र, ठीक है। ये जो इनिशिएटिव है पूरा, ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा फंडेड जो इंस्टीट्यूशंस होते हैं ये उनके लिए लॉन्च किया गया है। क्योंकि ये जो पूरा इनोवेशन है, मतलब जो पूरा का पूरा ये आइडिया है, ये ज्यादातर आप देखोगे ना तो दिल्ली एनसीआर से ही इंट्रोड्यूस किए जाते हैं। दिल्ली एनसीआर से ही इसको बुलाया गया। दिल्ली यूनिवर्सिटी इसकी मेन एजेंसी बनाई गई है, ठीक है, यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली। इसको सबसे पहले 2011 में लाया गया था और इसका डेट बहुत इंपॉर्टेंट है, इसके ईयर से क्वेश्चंस एग्जाम में पूछा जा सकते हैं। 2011 में इसको लाया गया था और इसको बेसिकली क्रेडिट बेस्ड कोर्सेज के तौर पर रखा गया था। तो इंडिया में पहली बार क्रेडिट बेस्ड कोर्सेज लॉन्च किए गए फ्रॉम द दिल्ली यूनिवर्सिटी, इसका नाम था Cluster Innovation Centre. चलिए जानते हैं इसके बारे में और भी चीजें। पॉपुलरली इसको हम अगर देखें तो सीआईसी के नाम से ज्यादा फेमस है और बेसिकली अगर हम देखें तो ये उन लोगों के लिए डिजाइन किया गया है जो बेसिकली इनोवेशंस, आज का जो दौर है वो क्या है, नवाचारों का दौर है। तो अगर आपके पास नए नए आइडियाज हैं, नए तरीके से आप कोई भी चीज रिप्रेजेंट कर सकते हैं, नए आइडियाज को आप सीखना चाहते हो, तो ये उसी के लिए डिजाइन किया गया है। From industrial clusters, village clusters, slum clusters and educational clusters, यानी कि जितने भी औद्योगिक हो गए, ग्रामीण क्षेत्रों से हो गए, या जो मलिन बस्तियां हैं वहां से हो गए, एजुकेशनल क्लस्टर्स हो गए, इन सबको इसमें एक अंडर रूप में लाया गया है। तो ये एक ऐसा इंडेवर है, मतलब एक तरीके का ये हम कह सकते हैं कि कुछ जो यंग माइंड्स हैं, जैसे, अ, अंडर 15, 16, 17 या फिर 18 और उसके बाद जो हायर एजुकेशन के बच्चे होते हैं, स्पेशली उन्हें हम यंग माइंड कह सकते हैं, जहां से कि हम नए-नए तरीके के आइडियाज को देखते हैं स्कूल्स में, कॉलेजेस में, यूनिवर्सिटीज में। तो इसीलिए सीआईसी ने, अ, सीआई, अ, सीआईसी को जो है वो स्टैब्लिश किया गया है। सीआईसी का अगर हम हॉल मार्क देखें तो इसमें लिखा हुआ मिलेगा आपको out of the box thinking, ठीक है, out of the box thinking and action with hands on, out of the box thinking and action with hands on. ये, ये इंपॉर्टेंट हो सकता है, कुछ इस तरीके के क्वेश्चंस भी आपसे एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। The CIC has pioneered the concept of meta college, meta college as well as meta university. तो जैसे कि हम लोगों ने प्रीवियस वीडियो में देखा ही था कि जो मेटा यूनिवर्सिटी है या मेटा कॉलेजेस हैं, सीआईसी उन्हीं का एक तरीके का नेक्स्ट वर्जन आप कह सकते हो। तो क्या है इसके बारे में और भी चीजों को हम देखते हैं। सबसे पहले ये दिल्ली यूनिवर्सिटी में इसका Cluster Innovation Centre है, जो कि जो दिल्ली यूनिवर्सिटी का जो कैंपस है, नॉर्थ कैंपस, वहां पर ये लोकेटेड है। मैंने इसको विजिट किया हुआ है, इस स्टेडियम में ही इसको बनाया गया है, जो यूनिवर्सिटी स्टेडियम है दिल्ली का, वहां पर ये इसको स्टैब्लिश किया गया है। अब अगर हम बात करें इनके ऑब्जेक्टिव की, तो क्या ऑब्जेक्टिव है, क्या उद्देश्य है सीआईसी का? देखिए, with the launch of innovative schemes by MHRD and National Innovation Council, the university felt that innovation program be launched with which should enhance creative potential of student. छात्रों में जो क्रिएटिव पोटेंशियल होता है, नवाचार करने का जो पोटेंशियल होता है, हम उसी की बात कर रहे हैं यहाँ पर। Have innovative curriculum, are more project oriented and tailored to the need of society and industry. मतलब अगर हम आज के प्रेजेंट टाइम की बात करें ना, तो प्रेजेंट टाइम को लेकर के ही इसको बनाया गया है। मतलब वो जो पारंपरिक शिक्षा पद्धति है उससे कहीं हट करके इसको इंट्रोड्यूस किया गया है, ताकि हम नए तरीके से शिक्षा को, नए टेक्नोलॉजीज का यूज करते हुए और बेहतर समाज का निर्माण यहाँ पर कर सके। Such program should be enabling for a student to relate themselves to the real world problem. यानी कि हम इस तरीके के कोर्सेज में क्या करते हैं, वर्ल्ड के जो रियल प्रॉब्लम्स हैं, रियल प्रॉब्लम्स जैसे मान लीजिए अभी कोविड नाइनटीन का टाइम चल रहा है, तो कोविड नाइनटीन के टाइम पे आप क्या देखते हो, किस तरीके से आप इसके क्योर वगैरह सजेस्ट कर सकते हो, ये सारी बातें जो है यहाँ पर हमें देखने को मिलती है। In all spheres and, and look for the innovative solutions for the problem. कोई भी ऐसा नया तरीका किसी भी समस्या के समाधान के लिए अगर आपके पास है तो यहाँ पर उन्हीं चीजों के ऊपर फोकस किया जाता है। एम्स क्या है, इनके मुख्य उद्देश्य क्या हो सकते हैं? To provide a platform for the university and its partners to forge mutually beneficial linkage to initiate and assist innovation activities and act as a catalyst and facilitator. जो भी प्लेटफॉर्म होंगे यूनिवर्सिटी के, चूंकि अभी दिल्ली यूनिवर्सिटी तक ही सीमित है तो दिल्ली यूनिवर्सिटी की ही हम बात कर लेते हैं। जो भी प्लेटफॉर्म है वहां पर, उस प्लेटफॉर्म पे हम क्या करें, बेहतर एक ऐसा इनिशिएटिव ला सकें जिससे कि वहां पर एक ऐसा प्लेटफॉर्म हम बना सके जो कि बाकी सिस्टम को, यूनिवर्सिटी को प्रमोट कर सके। To create an ecosystem that connect and facilitates various stakeholders on all aspects of the innovation process, including training and support. Stakeholder मतलब जो लोग भी वहां पर हैं, जिनका इंक्लूजन है, जिन लोगों ने इस इनिशिएटिव में, इस प्रोग्राम में, है ना, अपना इंक्लूजन दिखाया है, हम बेसिकली कहें कि वहां पर एक ऐसा इकोसिस्टम तैयार करना जिससे कि वहां पर ट्रेनिंग और जो सपोर्ट सिस्टम है उसको बेहतर किया जा सके। Educational, okay, to promote innovations, channel various in, uh, incentives that benefit the cluster and act as a in, uh, incubating body managing the growth of innovation in the ecosystem. This ecosystem, educational ecosystem, educational ecosystem में हम बेहतर कर सके, नए तरीके के चैनल्स को प्रमोट कर सके, कुछ नए कॉन्सेप्ट्स को हम ला सकें, प्रेजेंट टाइम को ध्यान में रखते हुए, जो हमारे सोसाइटी की प्रेजेंट नीड है उनको ध्यान में रखते हुए हम बेहतर कर सके। जैसे देखिए, एक होती है ट्रेडिशनल सोसाइटी, जैसे कि हम लोगों ने ग्रेजुएशन किया हुआ है, मास्टर्स किया हुआ है, जहां पर आपको ट्रेडिशनल कोर्सेज मिलेंगे जो आज से कई साल पहले से चलते चले आ रहे हैं। यहाँ पर क्या रहेगा, यहाँ पर कंप्लीटली नए तरीके के आइडियाज रहेंगे। यानी कि आप जैसे कुछ बच्चे हैं, आजकल बहुत टाइप के जॉब्स मार्केट में आ चुके हैं, तो उन जॉब के लिए जो, जो एक वर्किंग स्किल्ड, अ, पॉपुलेशन है उसको कहीं ना कहीं ये, अ, क्रिएट करना चाहते हैं, उन्हें स्किल्ड बनाना चाहते हैं। तो ऐसे स्टूडेंट की संख्या को तैयार करना जो इस नए तरीके के बिजनेस मॉडल में या नए तरीके के जो एजुकेशनल मॉडल्स हैं उनमें फिट बैठ सकें, यही पूरा लक्ष्य है सीआईसी का। अगर यहाँ पर हम देखें तो मेन फोकस क्या है इसका, ये भी काफी इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन एग्जाम में बन करके आ सकता है कि सीआईसी है ना किन बातों के ऊपर फोकस करता है। तो ये फोकस करता है encourage an environment for, uh, environment of innovation in the system, यानी कि नए तरीके के पर्यावरण में या जो पर्यावरण है उसमें नए इनोवेशन, नवाचारों को आमंत्रित करता है, उसे बढ़ावा देता है। डेवलप इनोवेटिव डिग्री प्रोग्राम्स, नए तरीके के डिग्री प्रोग्राम्स को देना। जैसे आजकल कंप्यूटर में बहुत सारे, बहुत सारे कंप्यूटर रिलेटेड कई सारे डिग्री प्रोग्राम जो है वो चलाए जा रहे हैं।
ठीक है, एआई आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी देखने को मिल रही है। इसके अलावा तमाम ऐसे ह्यूमन रिसोर्सेज से रिलेटेड कोर्सेज चलाए जा रहे हैं जो कि आकर के सोसाइटी में ऐसे लोगों की हेल्प कर सकें। Educate and sensitize students, teacher by launching schemes on innovation program in colleges. जो कॉलेजेस हैं, यूनिवर्सिटीज हैं, उनमें नए तरीके के नवाचार यानी कि कुछ नए आइडियाज को लाना, उन्हें बेहतर करना और उनकी हेल्प करना। Select ideas with potential by conducting training, orientation program, models on innovation and researcher. यानी कि जो उनके पास विचार हैं, नए विचार हैं, आइडियाज हैं, उनको यहाँ पर ला करके यूटिलाइज करना, ठीक है, for the welfare of the society, right. Develop ideas into innovative application. किसी के पास आइडिया होता है, एप्लीकेशन नहीं होता है, मशीन नहीं होते, तो उसी को प्रमोट करना, यानी उन लोगों को यहां पर रखा जाएगा जो यहां पर बैठ करके अपने आइडियाज को वास्तविकता में बदल सकेंगे, कन्वर्ट कर सकेंगे, ठीक है। इसके बाद है facilitate collaborations and partnership with industry, academia and other stakeholders, यानी कोलैबोरेशन करना, ठीक है, सहभागिता यहां पर दिखाई जाएगी, चाहे एजुकेशन की बात करें, चाहे हम इंडस्ट्री की बात करें, या फिर किसी भी तरीके के बाकी जो इनिशिएटिव्स हैं। Commercialize innovations and take them to to the end users, या उनको कमर्शियलाइजेशन करना, वाणिज्यीकरण करना, उनको बाजार में लाना और उन लोगों के लिए उपलब्ध कराना जो उसका इस्तेमाल करना चाहते हैं या जिन लोगों के लिए वो डिजाइन किया गया है, ठीक है। And the last is to develop meaningful linkage with various segment of society. समाज में, सोसाइटी में जितने भी अदर बाकी के एग्जिस्टिंग जो मॉड्यूल्स हैं, चाहे वो एकेडमिक्स रिलेटेड हो, चाहे वो इंडस्ट्री से रिलेटेड हो, बिजनेस से रिलेटेड हो, किसी से भी रिलेटेड हो, उनके बीच में लिंकेज प्रोवाइड करना विद दी सीआईसी मॉडल, ठीक है। तो सीआईसी बेसिकली क्या करता है, एक नए तरीके के विचारों को प्रमोट करता है with the help of meta university, with the help of meta college, जो हमने पहले ही पढ़ा हुआ था। तो मेटा कॉलेजेस में क्या होता है कि वहां पर इस तरीके के कोर्सेज लॉन्च किए जाते हैं, ट्रेनिंग यहां पर दिया जा सकता है, मेटा कॉलेजेस में भी ट्रेनिंग दिया जा सकता है। तो इस तरीके के, इस तरीके से मेटा कॉलेज या मेटा यूनिवर्सिटी और सीआईसी कहीं ना कहीं एक दूसरे के साथ ही काम करते हैं। सीआईसी का कॉन्सेप्ट पहले आ गया, मेटा यूनिवर्सिटी कॉन्सेप्ट थोड़ा सा लेट से आया इंडिया में, ठीक है। कैसा लगा वीडियो कमेंट करके जरूर बताइएगा, ठीक है। आप किसी स्पेशल सीरीज पे चाहते हो, जैसे आप किसी स्पेशल यूनिट पे चाहते हो कि छोटे-छोटे इंफॉर्मेशनल वीडियोस में बना करके लाता रहूं, आप कमेंट बॉक्स में मुझे जरूर बताइए ताकि मुझे पता चल सके कि आप किस तरीके की सीरीज चाहते हैं। इसके अलावा Unacademy पे आप मुझे फॉलो करते रहिए, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको बहुत सारी चीजें मिल जाएंगी।
ये पीडीएफ व्हाट्स टेलीग्राम चैनल पे आप लोग को प्रोवाइड करवा दिया जाएगा। टेलीग्राम चैनल का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, सब लोग जाकर के ज्वाइन करिए, पीडीएफ वहां पर अपलोड कर दिया जाएगा आप सभी लोगों के लिए, ठीक है। इसके अलावा आप Unacademy पे मेरे Paper -1 और Paper -2 के कोर्सेज के लिए Unacademy प्लस ज्वाइन कर सकते हैं। Unacademy प्लस में ugc net 2022 के लिए पूरी कंप्लीट प्रिपरेशन मैं करवा रहा हूं। Paper 1, Paper 1, general paper 1 और Geography के पेपर्स को एक साथ तैयार करवाया जा रहा है। इसके अलावा आप मेरी स्पेशल क्लासेस कर सकते हैं। दिन में 12 बजे मेरी स्पेशल क्लासेस होती हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट, कोई चार्जेस नहीं है। सारी स्पेशल क्लासेस के लिंक टेलीग्राम पे प्रोवाइड करता हूं। Telegram channel NETJRFSOLUTIONIST, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, या आप अपने टेलीग्राम पे जाकर के सर्च कर सकते हैं, वहां पर भी मैं मिल जाऊंगा, ठीक है। इसके अलावा Unacademy पे आप सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। इस बार के AIR रैंकर्स मेरे ही क्लासेस से रहे हैं, तो आप लोग भी जुड़िए और अपनी जो रैंकिंग है उसे इंप्रूव करिए मेरे साथ Unacademy पे। इसके अलावा 13 मार्च को, यानी कि परसों 13 मार्च को शाम को 4 बजे Paper -1 का चैंपियन स्कॉलरशिप टेस्ट सीरीज है, जिसमें अगर आप 1 रैंक से लेकर के 100 रैंक्स के बीच में आते हैं तो आपको Unacademy की तरफ से गिफ्ट हैम्पर दिए जाएंगे, जिसमें लैपटॉप और टैबलेट इंक्लूड है। Unacademy प्लस का सब्सक्रिप्शन भी इंक्लूडेड है। Do not forget to use referral code for Unacademy plus courses, या आप मेरी स्पेशल क्लास करने के लिए इनवाइट कोड अभिषेक जे का भी इस्तेमाल कर सकते हैं।